नमस्कार साथियों, आज हम आपके साथ एक बहुत इंपॉर्टेंट डिस्कशन लेकर आए हैं। सबसे पहले तो आप सबको बधाई हो, Madhya Pradesh civil जज जूनियर डिवीजन एंट्री लेवल की notification आ चुकी है सुप्रीम कोर्ट के डायरेक्टिव के बाद। प्रॉपर टाइमलाइन हमारे सामने आ गई है, समय बिल्कुल भी हमें जाया नहीं करना और तुरंत इस प्रेपरेशन को हमें शुरू करना है। आइए सबसे पहले चर्चा करते हैं कि मध्य प्रदेश जो सिविल जज जूनियर डिवीजन एंट्री लेवल की notification आई है, कुछ इंपॉर्टेंट डेट्स देख लेते हैं। सबसे पहले तो डेट ऑफ ऑनलाइन एप्लीकेशन 17 नवंबर 2023, यानी कि ऑलरेडी जब आप हमें सुन रहे हैं तो ऑनलाइन एप्लीकेशन की डेट स्टार्ट हो चुकी है, बिल्कुल भी मिस मत करिएगा। ऑनलाइन एप्लीकेशन को फिल करते समय यह ध्यान रखिएगा कि आप सारी डिटेल्स बिल्कुल सही तरीके से फिल कर रहे हैं, वरना होता क्या है, अगर आप गलती करते हैं उसके बाद अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी से हम हाथ धो बैठते हैं। कभी-कभार स्टूडेंट्स का ऐसा भी मेरे पास, अ, सुनने में आता है, जैसे कि यहाँ पे last date of online application including fee payment is eighteenth December, तो 19 दिसंबर की रात को, 19 दिसंबर की सुबह आता है कि सर हम तो भूल गए फॉर्म फिल करना। ऐसा मत करिएगा, कोई देरी करने की जरूरत नहीं है। आपने फॉर्म फिल करने के लिए किसी बहुत ज्यादा डॉक्यूमेंट्स या कोई बहुत ज्यादा अलग तरीके के एप्लीकेशंस की जरूरत नहीं होती है, बहुत सिंपल फॉर्म होता है, तुरंत इसे फिल कर दीजिएगा। Don't wait for the last date at all. यदि कोई गलती हो जाती है, if there are errors, 22 दिसंबर से लेकर 24 दिसंबर के बीच में आप उन एरर्स को करेक्ट भी कर सकते हैं, बट I would suggest इसको कंप्लीटली अवॉइड करा जाए, हमारे पास कोई एरर्स का स्कोप नहीं है। Date of online preliminary examination very important, fourteenth of January 2024, 14 जनवरी 2024। मैं ये मान के चल रहा हूं कि है तो हमारे पास करीब करीब अगर देखेंगे तो 60 डेज के आसपास लगभग हैं, पर मैं ये मान के चलूंगा कि हमारे पास 40 से 45 डेज हैं और आपका एग्जामिनेशन आप ये मान के चलेंगे कि 1 जनवरी को है। क्यों, कैसे, हम उस पर अभी आते हैं। पहले हम डिटेल्स देख लें। Online preliminary examination fourteenth of January 2024, date of declaration of result of online preliminary examination is the twenty sixth of February, यानी कि 26 फरवरी को ऑनलाइन जो आपका एग्जाम हुआ है 14 जनवरी को, उसका रिजल्ट भी डिक्लेयर हो जाएगा। टाइम बहुत ज्यादा है, गैप अगर आप देखेंगे 14 जनवरी और 26 फरवरी में टाइम बहुत ज्यादा है, हो सकता है जल्दी हो डिक्लेयर, पर हम ये मान के चलेंगे कि 26 फरवरी को ही होने वाला है। क्या करना चाहिए सर? क्योंकि वो जो एंग्जाइटी होती है हमारे मन में कि सर पेपर दे दिया, कैसा हुआ पता नहीं, गलतियाँ हम देख रहे हैं, आंसर की आ गई है, गलतियाँ काफी हुई हैं, सर मेरे 124 बन रहे हैं, मेरे 127 बन रहे हैं, मेरे 131 बन रहे हैं, मेरे 135 बन रहे हैं, सर ये तो समझ नहीं आ रहा कि 135 वाले का भी होगा, 124 वाला और परेशान है, 138 वाला भी परेशान है कि हो सकता है सर पेपर आसान था और हाई चली जाए कट ऑफ, 110 115 वाले वैसे ही परेशान है, क्या करेंगे? ये जो टाइम पीरियड है इस पे भी हम आते हैं, आगे चलते हैं। Date of mains examination 30 and 31 March 2024। Sufficient time तो मैं नहीं कहूँगा मिल रहा है, पर ठीक है, जितना टाइम आजकल, अ, जुडिशियल सर्विसेज के नोटिफिकेशन के बाद मिल रहा है उस हिसाब से तो ठीक ही है। 30 and 31 March 2024 and date of declaration of result of main examination that is the 10th of May. Then after that जो भी इंटरव्यू प्रोसेस होगी, if you see date of declaration of final result within 10 days from the date of completion of the final interviews. Interview की डेट्स हमें नहीं मिली है, पर यह बता दिया गया है कि जिस दिन फाइनल इंटरव्यूज कंप्लीट होंगे उसके 10 दिन के अंदर अंदर हम फाइनल रिजल्ट भी निकाल देंगे। बहुत इंपॉर्टेंट, आगे हम चलेंगे। नंबर ऑफ सीट्स 138 सीट्स हैं, बहुत सीट्स हैं, स्पेशली अगर आप देखेंगे शेड्यूल्ड ट्राइब की सीट्स देखेंगे 109 बैकलॉग पोस्ट्स निकली हैं फॉर द एसटी कैटेगरी। अनरिजर्व्ड की अगर आप देखेंगे 31 which are present and anticipated जो बैकलॉग पोस्ट्स हैं वो 17 हैं। Total 138 seats including 6 seats for the persons with disability category. बहुत सीट्स हैं 138, ऐसा नहीं है कि कम है। आगे चलते हैं। Now we'll go to the eligibility. अब यहाँ सबसे बड़ी परेशानी स्टूडेंट्स को आ चुकी है। देखिए कहीं ना कहीं इसमें हमारी भी आ, मतलब जो एस्पिरेंट्स हैं उनका भी कहीं ना कहीं योगदान तो है, जो चेंजेस आए हैं उसमें, जो हमारी एज जजेस परफॉर्मेंस रही है जुडिशियल सिस्टम में, कहीं ना कहीं उसी की वजह से ये चेंजेस इनकॉर्पोरेट हुए हैं। बाकी ऑफ कोर्स हु नोज, ये तो बहुत जनरल है, citizen of India, good health, free from any physical defect which disqualifies, graduate degree in law, 5 year या 3 ईयर की एलएलबी ग्रेजुएट डिग्री होनी चाहिए, recognized by the bar council. And now the main point that we need to see, Provided that he must have continuously practiced law as an advocate, means registered with the bar council, having a certificate of practice for at least 3 years till the last date fixed for submitting the application. जब आपने बार काउंसिल की अपनी रजिस्ट्रेशन करवाई थी तब से लेकर आपको 3 साल की कंटिन्यूअस प्रैक्टिस दिखानी है। तब से लेकर आपको कंटिन्यूअस प्रैक्टिस 3 साल की दिखानी है जिस समय आपने अपनी बार काउंसिल की रजिस्ट्रेशन करवाई थी। अच्छा चलिए, ये तो ठीक था। और आगे, और एन एक्सेप्शनल लॉ ग्रेजुएट, उन्होंने खुद ही ऑफ कोर्स इसको क्लैरिफाई कर दिया है, एक्सेप्शनल होना चाहिए लॉ ग्रेजुएट, 5 ईयर और 3 year without any ATKT, passed all examination in the first attempt without ATKT. ATKT का मतलब होता है कि जब आपको आ, एक अटेम्प्ट और अलाउ कर दिया जाता है, समझ लीजिए आपके क्रेडिट्स पूरे नहीं हो रहे हैं या आपके सेमेस्टर में एक तरीके से आप फेल हो रहे हैं, आपको कॉलेज जो है प्रमोट कर देता है कि आप आगे जाके बैकलॉग्स क्लियर कर लीजिएगा, हम आपको अभी कंडीशनली प्रमोट कर रहे हैं। एटीकेटी उसे कहते हैं। फर्स्ट अटेम्प्ट में विदाउट एनी एटीकेटी आपके सारे के सारे पेपर्स आपने क्लियर करे होने चाहिए 5 ईयर या 3 ईयर एलएलबी में। और सिर्फ इतना ही नहीं, जनरल कैटेगरी और ओबीसी कैटेगरी के लिए 70% मार्क्स इन दी एग्रीगेट, यानी कि जब आप ग्रेजुएट करें हैं तो फर्स्ट डिवीजन जो आपकी आई है minimum 70% marks, not 69.99 also, 70% marks are mandatory for general and OBC category. सारे पेपर, चाहे आप 3 साल की एलएलबी करके हैं या आपने 5 साल की एलएलबी करी है, सारे एग्जामिनेशंस आपके फर्स्ट अटेम्प्ट में without any ATKT, without any back, without any summer examination, without any backlog, first attempt में आपने सारे के सारे पेपर्स क्लियर करे हैं। 70% आपके एग्रीगेट आए अगर आप जनरल या ओबीसी कैटेगरी से हैं, और एससी कैटेगरी से अगर आप हैं या एसटी कैटेगरी से हैं, शेड्यूल्ड कास्ट या शेड्यूल्ड ट्राइब कैटेगरी से हैं, तो 50% marks in the aggregate are required. ये भी क्राइटेरिया बहुत इंपॉर्टेंट है। या तो आपकी 3 साल की प्रैक्टिस हो, या तो आपके पास 70% अगर जनरल ओबीसी से हैं, एससी एसटी से हैं तो 50% एग्रीगेट हो, और सारे एग्जामिनेशंस फर्स्ट गो में आपने क्लियर करे हो। चाहे आप बीमार हुए थे, चाहे आप नहीं कर पाए थे, फैमिली में कोई प्रॉब्लम थी, whatever might be the reason, howsoever genuine the reason is, फर्स्ट अटेम्प्ट में क्लियर होना बहुत जरूरी है। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि फर्स्ट अटेम्प्ट में आपके सारे के सारे पेपर्स क्लियर हुए हों। Now the period of continuous practice as an advocate will be calculated from the date of provisional enrollment of the candidate, subject to the condition that he has appeared for the All India Bar Examination wherever the examination is held within 2 years from the date of provisional enrollment and has not been exempted from being counted as the required period of time and has obtained practice certificate. यानी कि हम कैलकुलेशन कर लेंगे, हम कैलकुलेशन कर लेंगे उस टाइम से जब आपने अपनी स्टेट की बार काउंसिल में रजिस्ट्रेशन करवाया है, जो कि हम सब ग्रेजुएट होते ही करवा लेते हैं। जनरली ग्रेजुएट हुए हमने तुरंत उसके बाद जाके स्टेट की बार काउंसिल में रजिस्ट्रेशन करवा लिया, लेकिन उसके 2 साल के अंदर अंदर एआईबीई का एग्जाम हमें देना होता है, ऑल इंडिया बार एग्जामिनेशन। वो एग्जामिनेशन हमने दिया हो और सर्टिफिकेट ऑफ प्रैक्टिस हमें मिला हो। मैंने इस, अ, जो पूरी, अ, नोटिफिकेशन है, we have simply transliterated it into English also so that it becomes very convenient for you. And now जो बहुत इंपॉर्टेंट है, नंबर 4 अगर आप देखेंगे, कंटिन्यूअस लीगल प्रैक्टिस, जो सर्टिफिकेट हम बात करें कंटिन्यूअस लीगल प्रैक्टिस का जो 3 साल की होनी चाहिए, उसके लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट कंडीशन है, submit 6 certified copies, submit 6 certified copies, section, uh, 76 आप जाके पढ़ लीजिएगा इंडियन एविडेंस एक्ट का सर्टिफाइड कॉपीज के बारे में, of order books, orders, decisions of such cases of each year in which the name of the candidate is appearing as advocate. यानी कि आपने जो 3 साल की प्रैक्टिस करी है उसके अंदर 6 certified copies of each year, each year का मतलब समझ रहे हैं आप, 6 into 3 that is minimum 18, 6 each year, 3 साल की प्रैक्टिस जरूरी है, 6 into 3 minimum 18, must submit 6 certified copies of order books, orders, decisions of such cases of each year in which the name of the candidate is appearing as advocate. आप as an advocate उस पर्टिकुलर ऑर्डर शीट में, ऑर्डर बुक में, डिक्री में, जजमेंट में लिस्टेड है, will have to be submitted in case order books of cases are presented. यानी कि जब आप ऑर्डर शीट्स अगर प्रेजेंट कर रहे हैं, you are not presenting judgments, you are not presenting decrees, decisions. If you are submitting order books, then such order books must show that some substantial action. Now that, that is up to their discretion, what exactly is substantial action, but some substantial action has been taken in the case of the given date. मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि सिंपल पास ओवर है, यानी कि हम गए as a junior simply pass over ले लिया हमने, वो नहीं होना चाहिए। Some substantial action has to be shown in the order books, और सर्टिफाइड कॉपीज होनी चाहिए, सर्टिफाइड कॉपीज होनी चाहिए। Substantial action has to be shown, minimum 18। देखिए इन सब बातों में अब और चर्चा करने का कि डिसीजन सही है गलत है क्या है, नहीं। अथॉरिटी है, अथॉरिटी ने डायरेक्टिव दिया है, उस डायरेक्टिव को फॉलो करना हमारा कर्तव्य है, हम उस डायरेक्टिव को फॉलो भी करेंगे। पर इस बात पे अब सोचना बैठकर कि सर हम तो अब एग्जाम दे पाएंगे या नहीं दे पाएंगे, that is a fallacy, you shouldn't do that. अब आपको ये सब बारे में सोचना नहीं चाहिए। एक ही स्टेट नहीं है, ठीक है, बहुत लोगों की टारगेट स्टेट एमपी होगी, होम स्टेट एमपी है। I can understand your disappointment, but it's fine, it's absolutely fine. Take it as a challenge and move ahead. Take it as a challenge and move ahead. You are in the learning process. आप अभी उस स्टेज पर हैं जहां पे आप ये चीज अभी भी क्लियर कर सकते हैं। एमपी नहीं तो कोई बात नहीं, आप दूसरे स्टेट्स दीजिए, यूपी है, दिल्ली है, झारखंड है, छत्तीसगढ़ है, राजस्थान है, मध्य प्रदेश नहीं रहा कोई बात नहीं, गुजरात है, महाराष्ट्र है, पंजाब है, हरियाणा है, Uttarakhand, Himachal Pradesh, there are so many states, there are so many states. और ये तो मैं आपको वो स्टेट बता रहा हूं जैसे ठीक है महाराष्ट्र में थोड़ा लैंग्वेज का बैरियर है, गुजरात में लैंग्वेज का बैरियर है, पंजाब में लैंग्वेज का बैरियर है, हिमाचल में तो नहीं है, उत्तराखंड में नहीं है, हरियाणा में नहीं है, दिल्ली में नहीं है, यूपी में नहीं है, झारखंड में नहीं है, छत्तीसगढ़ में नहीं है, बिहार में नहीं है। Appear for these examinations. या आप सिर्फ एक ही स्टेट को पकड़ के अब हम परेशान होंगे कि बस वो एक स्टेट हमें नहीं मिली तो हम पूरी जीवन का सार उसी एक प्रॉब्लम को बना लेंगे। नहीं, क्यों भाई, क्यों भाई? इसमें भी कुछ ना कुछ ठीक ही हो रहा है। Don't worry, don't unnecessarily worry. It's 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 your entire journey as an aspirant. Don't put it on hold कि आप बस अब रुक कर बैठ गए, कोई बात नहीं, अब कुछ नहीं कर सकते हम, हम परेशान हैं। नहीं, ऐसा कुछ नहीं है, ऐसा बिल्कुल भी कुछ नहीं है। ये सोचना बहुत गलत है और आप आगे बढ़िए, इससे आगे बढ़ ही रहे थे, एक जगह नहीं दूसरी जगह जाके पेपर देंगे आप। तो simple, you don't know. I have seen students who are not even able to clear the preliminary examination and then they worked so hard, and ऐसा नहीं कि पांच साल और लगा दिए उन्होंने, in the next examination only, उनका जहां एक एग्जाम में प्री क्लियर नहीं हुआ था, नेक्स्ट में they have secured ranks which are in top 10। उनको पीडीएफ खोलकर अपना नाम ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ी थी, सबसे पहले पेज पे सामने दिखा था अपना नाम।
I know such students. So उनका भी तो प्री क्लियर नहीं हो रहा था। There were students who missed interviews of lot of states because they wanted to appear in the pre examination of another state. Interview ही छोड़ दिया कि हम उस स्टेट का प्री देंगे जाकर, और वहाँ टॉप करके आए हैं वो। So please now don't waste your time unnecessarily कि हम तो बस अब इसी चीज पे पूरे जिंदगी अटके रहेंगे कि हमारा ये एग्जामिनेशन रह रहा है, रह रहा है तो रह रहा है, क्या हो गया, कोई बात नहीं, consider it never there, it's fine. I understand कि परेशानी होती है जिनका स्पेसिफिकली होम स्टेट है कि भाई हम एमपी में ही रहना चाहते थे, कोई बात नहीं, you are, you will be serving as a जज, वैसे भी कहां रह रहे हैं बहुत ज्यादा फर्क पड़ेगा नहीं, बिकॉज जब आप एक जज बन जाएंगे, when you will be working as an officer of the court, as a जज, when you will be sitting on the bench on the dais, जब आप न्यायाधीश का कार्यभार संभालेंगे, उसके बाद कहां है और कोर्ट रूम किस स्टेट में है, ये ज्यादा, ज्यादा सोचने का समय भी नहीं मिलता है। Focus on better things. Don't, don't now be stuck on this. Upper age limit will be relaxable because 2022 में नहीं आई थी, notification पब्लिश नहीं हुई थी। अपर age limit जो थी कैंडिडेट्स की वो रिलैक्सेबल है to the extent of 1 year. मतलब कि जिनका अगर age limit 2022 में वो बार हो रहे थे, मतलब 2022 का एग्जाम अगर एमपी का आता, ध्यान से सुनिएगा इस मामले में बहुत कंफ्यूजन है स्टूडेंट्स को, 2022 का एग्जामिनेशन अगर आता और आपका वो लास्ट एग्जाम होता, मतलब आप 2022 के एमपी के एग्जामिनेशन को दे सकते थे और उसके बाद आप एज बार हो जाते, तो आप अब एज बार 2022 वाले एग्जामिनेशन की जगह 2023 में माने जाएंगे। यानी कि आप जो 2022 का एग्जाम दे सकते थे as the last exam because your age would have been that, अब आप 2023 का भी एग्जाम दे पाएंगे। वो एक साल एक तरीके से वेव ऑफ हो गया है और ऐड हो गया है, एक्सक्लूड हो गया है उस पीरियड से। आप 2023 में भी एग्जाम दे सकते हैं। अगर आप 2022 में एज बार हो रहे थे, अब आप एक साल की एक्सटेंशन आपको मिल गई है और आप 2023 में एग्जामिनेशन दे सकते हैं। I hope that is also clear. Now syllabus, सबसे बढ़िया बात, constitution of India, 5 questions 5 marks, code of civil procedure 20 questions 20 marks, transfer of property act 7 questions 7 marks, contract, SRA, limitation, MP accommodation and rent control act, MP land revenue code, Indian evidence act.
Indian Penal Code, CrPC, Negotiable Instruments. Now these three are the new acts which have been added. Information Technology, Juvenile Justice, Protection of Children from Sexual Offences Act. These three are the new acts which have been added. Then three, general knowledge, computer knowledge and English knowledge. Total 150 questions, total 150 marks. Sir, सबसे बड़ी समस्या आती है पढ़ें क्या और पढ़ें कैसे। चलिए उस पर भी आ जाते हैं। प्री पे फोकस करेंगे सबसे पहले कि आपको किस तरीके से पढ़ना चाहिए। देखिए आपके सामने वेटेज आ चुकी है, अब इस वेटेज के हिसाब से ही आपने पढ़ना है। सबसे पहले अगर हम बात करें कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया की, पांच मार्क्स, पांच क्वेश्चन है। इतना बड़ा कॉन्स्टिट्यूशन कहां से सवाल आ जाएगा? देखिए यहां पे समस्या ये आती है कि कॉन्स्टिट्यूशन बहुत वास्ट एरिया है, कहां से क्वेश्चन आ जाएगा हमें नहीं पता। कॉन्स्टिट्यूशन के लिए I would suggest कि आप आर्टिकल 1 टू आर्टिकल 51 ए सबसे पहले ये पढ़ लीजिए। साथ साथ आप जुडिशरी यानी कि यूनियन जुडिशरी जो आपकी आती है सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट्स, ये दोनों आप अच्छे से कवर कर लीजिए। थोड़े से पार्लियामेंट के provisions, emergency and some landmark cases. I would suggest आप सबसे पहले इन पे फोकस करिए, यही वो हॉट एरियाज हैं, टॉपिक्स हैं जो सबसे पहले आपसे पूछ लिए जाएंगे। Fundamental rights, duties, directive principles of state policy, landmark cases, judiciary में से कुछ आ सकता है, पार्लियामेंट, ये पूछे जाएंगे आपसे। यहीं से आपके करीब करीब चार क्वेश्चन तो बन जाने चाहिए। एक अब देखिए सरप्राइज क्वेश्चन तो कभी भी आ सकता है, this is tentative but yes I think you should focus on these areas. CPC, अब सीपीसी में जहां तक बात आती है, अगर आप देखेंगे सेक्शंस भी हैं, ऑर्डर्स भी हैं। सर क्या पढ़ें? आप देखिए सिलसिलेवार तरीके से सेक्शन 1 से लेकर सेक्शन 80 तक आप पढ़ लीजिए, ऑर्डर 1 से लेकर ऑर्डर 20 तक आप पढ़ लीजिए, अब सर सारे रूल्स पढ़ने हैं, सारे ऑर्डर्स पढ़ने हैं? नहीं, सारे रूल्स सारे ऑर्डर्स नहीं पढ़ने। पहले मैं आपको थोड़ा सा डिफाइन कर रहा हूं कि क्या-क्या पढ़ना है, कैसे पढ़ना है, उस पर भी आएंगे। सेक्शन 1 से 80 तक, ऑर्डर 1 से ऑर्डर 20 तक सीपीसी में ये एरियाज जो हैं सबसे ज्यादा जल्दी पिकअप किए जाते हैं। एग्जीक्यूशन कौन सा कोर्ट करवा सकता है, कौन सा नहीं करवा सकता है। जब आप सेक्शंस में देखेंगे सेक्शन 74 तक आपको एग्जीक्यूशन के वो सारे के सारे प्रोविजंस मिल जाएंगे। अटैचमेंट किस प्रॉपर्टी का हो सकता है, किस प्रॉपर्टी का नहीं हो सकता है, कमीशंस किस चीज के लिए इशू करे जा सकते हैं, गवर्नमेंट को नोटिस जाता है, किसको जाएगा, टाइम पीरियड क्या है, कॉस्ट्स कितनी लगती हैं, सेक्शन 35, 35 ए बी जब आप पढ़ेंगे। उसके साथ साथ अरेस्ट किसका हो सकता है, नहीं हो सकता है, मनी डिक्री में क्या वुमन का अरेस्ट हो सकता है, नहीं हो सकता है, क्या टाइम पीरियड है सिविल प्रिजन में रखने का, ये सब चीजें फैक्चुअल जो इंफॉर्मेशन है जरूर आती है। Then आप देखेंगे अगर ऑर्डर 1 से लेकर ऑर्डर 20 तक जब आप शुरू करेंगे तो आपको इसमें सारी चीजें लगभग लगभग वही मिलेंगी जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एफिडेविट्स ऑर्डर 19 सवाल मैंने देखा है मानने शुरू हो गए हैं। अपीयरेंस नॉन अपीयरेंस ऑर्डर 9 से सवाल आते हैं। Interrogatories, inspection, discovery of documents का क्या टाइम पीरियड है, वहां से सवाल आते हैं। ऑर्डर 5 से सवाल आते हैं। सब्स्टिट्यूटेड सर्विस ऑफ समन्स क्या होता है, एक्सटेंडेड सर्विस ऑफ समन्स क्या होता है, क्या एक्सटेंड करा जा सकता है period. Then you will see order 2 से सवाल आते हैं। ऑर्डर 2 रूल 2 को res judicata and res sub judice से रिलेट करके सवाल मिलेंगे आपको। रिजेक्शन ऑफ प्लेंट के क्या ग्राउंड्स हैं, रिटर्न ऑफ प्लेंट के क्या ग्राउंड्स हैं, व्हाट इज द प्रोसीजर। आप देखेंगे ऑर्डर 7 रूल 9, 10 और 11 तीनों बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर उसके बाद आपको सवाल सीपीसी में अगर देखने को मिलेंगे तो स्पेशल सूट से मिल सकते हैं। आगे जाके जब आप सूट्स माइनर्स से रिलेटेड देखेंगे, सूट पार्टनर्स से देखेंगे, गवर्नमेंट से देखेंगे, एलियन से देखेंगे, आपको जनरली वहां पे जैसे माइनर वाला जो है वहां पे आपको नेक्स्ट फ्रेंड क्या होता है, मैं बहुत डिटेल्स में नहीं जाऊंगा but I at least tell you what it is. Next friend क्या होता है, जब आप सूट अगेंस्ट बाय और अगेंस्ट द गवर्नमेंट की बात करेंगे तो कौन फाइल करेगा, कैसे फाइल करेगा, किसके नाम पे फाइल करा जाएगा। और अपील, उसके बाद मुझे दिखता है यहां पे सीपीसी में अपील के provisions, appeal, reference, review, revision.
Reference review revision. Dictionary order में अगर आप ऑर्डर्स भी देखेंगे तो reference review and then revision. Dictionary order में ही रेफरेंस रिव्यू रिवीजन है और उसी ऑर्डर में ऑर्डर्स भी सीपीसी में दिए हुए हैं इन तीनों के। तो यहाँ पे आपको ये करना है ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट। अब ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट सब स्टूडेंट्स को इतना डिफिकल्ट लगता है, इतना ड्राई सब्जेक्ट है, क्या करें, अंडरस्टैंडेबल। बट इस टाइम पे अब आप ये नहीं सोच सकते कि बहुत ड्राई है, क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए। देखिए ट्रांसफर ऑफ प्रॉपर्टी एक्ट के लिए आपको सबसे पहले मैं सजेस्ट करता हूं स्टूडेंट्स को कि आप पढ़ लीजिए लीज, गिफ्ट और सेल। ध्यान से सुनिएगा मैं ये क्यों कह रहा हूं। कुछ हो सकता है आप में से स्टूडेंट्स ये सोचे कि सर जनरल प्रिंसिपल्स जो सेक्शन 53 ए तक दिए हुए हैं, जनरल प्रिंसिपल्स को पढ़े बिना आप कह रहे हैं हमें कि हम जो ट्रांसफर इंस्ट्रूमेंट्स हैं उनके बारे में या मोड्स ऑफ ट्रांसफर है उनके बारे में पढ़ लें, लीज पढ़ ले, गिफ्ट पढ़ ले, सेल पढ़ ले, ऐसा क्यों कह रहे हो सर आप? मैं आपको बताता हूं मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं। देखिए समय कम है, हमें एग्जामिनेशन के लिए इफेक्टिवली पढ़ना है कि हमारे पास नॉलेज भी राइट आए, हमारी समझ भी ठीक बने और जल्दी हम पढ़ पाए। जब हम बात करते हैं लीज की, गिफ्ट की, सेल की, ये तीनों जो ट्रांजैक्शंस हैं हम जनरली अपने सामने बहुत देखते हैं, मॉर्टगेज वगैरह इतना नहीं देखते, ट्रांसफर ऑफ एक्शनेबल क्लेम्स नहीं देखते हम, लेकिन ये तीन ट्रांजैक्शंस अपने सामने बहुत बारी देखते हैं। घर किराए पे लेना, घर किराए पे देना, घर बेचना, घर खरीदना, गिफ्ट डीड्स, ये हम अपने सामने काफी देखते हैं। इनसे हम रिलेट जल्दी करते हैं कि भाई अगर घर किराए पे दे रहे हो तो बता के दोगे ना कि भाई छत कभी भी गिर सकती है। अगर कोई घर पे घर किराए पे ले रहा है तो उसकी भी ड्यूटी बनती है ना कि जो बेसिक नेसेसरी रिपेयर्स है वो करे, टाइम टू टाइम किराया पहुंचाए। अगर कोई घर बेच रहा है तो भी उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि वो कोई अगर डिफेक्ट है, डिफॉल्ट है, क्योंकि बहुत प्रोमिनेंट है, उसके बारे में उसे बताए, टाइटल क्लियर करके दे। जब खरीदार पैसे दे दे तो सारे डॉक्यूमेंट्स भी ट्रांसफर करे जाएं। ये जो बहुत कॉमन चीजें हैं ये हमें पता होती है, तो होता क्या, हमें सब्जेक्ट के अंदर कॉन्फिडेंस आता है। प्लस अगर आप देखेंगे सिर्फ सात क्वेश्चन, सेवन क्वेश्चन, यहां से आपके इन तीनों से लगभग लगभग मेरे को जितना लगता है तीन क्वेश्चंस तो कवर आराम से हो जाए। उसके बाद मेरी समझ ये कहती है कि आप सेक्शन वन से लेकर 25 तक पढ़ें। जी बिल्कुल, सेक्शन वन से लेकर सेक्शन 25 तक पढ़ें, फिर 51, 52, 53 कैपिटल ए, ये तीनों पढ़ लें। ये मैं क्यों बता रहा हूं आपको, क्योंकि ये वो एरियाज हैं जहां से सवाल बनेगा। अब सर आप कहेंगे सर ये तो आपने वही एरिया बता दा, बता दिया जो बहुत ड्राई लगता है। नहीं है, नहीं है। कोई अगर आप इस समय किताब भी रेफर करना चाहते हैं तो आप कोई जो बहुत कंसाइज बुक हो या बहुत स्ट्रेट फॉरवर्ड बुक हो, अब आप मुल्ला पढ़ने नहीं जा सकते टीपीए के लिए, लेकिन जो बहुत कंसाइज बुक हो, जैसे आपको ए के जैन की किताब मिल सकती है, आप उनसे पढ़ सकते हैं फिलहाल, फिलहाल के लिए, ताकि आपकी प्रिपरेशन थोड़ी सी स्पीड अप हो जाए। अगर वहां नहीं तो आप पूनम प्रधान सक्सेना एक किताब आती है प्रॉपर्टी लॉ से, आप वो पढ़ सकते हैं। यू कैन फाइंड सम, जो सेक्शंस हैं वहां पे सेक्शंस के हिसाब से एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, आप उस किताब से पढ़ सकते हैं, समझ और बेहतर होगी। अब सर आप कहेंगे इसके बाद रहता है मॉर्टगेज। लास्ट में आप जाएंगे और मॉर्टगेज के सिर्फ इंपॉर्टेंट, इंपॉर्टेंट एरियाज पढ़ेंगे। इंपॉर्टेंट एरियाज आपको कैसे मिलेंगे वो भी मैं अभी बताता हूं आपको, लेकिन मेरे हिसाब से आपका क्रम ये रहना चाहिए कि आप लीज गिफ्ट सेल पढ़ें, फिर सेक्शन 1 से 25, 51, 52, 53 ए पढ़ लें, उसके बाद हम मॉर्टगेज पे जाएं। और मेरा एक और सजेशन ये रहेगा टीपीए के लिए, अगर आपको सेक्शन पर से समझ नहीं आता है, सामने पढ़ के सेक्शन लगता है कि ये तो मतलब समझ ही नहीं आया कि क्या बोल गए, तो आप सेक्शन पढ़ के तुरंत किताब की तरफ जाए जहां पे एग्जाम्पल्स दिए होंगे और उन एग्जाम्पल्स के थ्रू सेक्शन को समझ लें। आप कहेंगे सर कहना बहुत आसान है, करना बहुत मुश्किल, लेकिन करना तो पड़ेगा। कर आपके लिए कोई नहीं सकता, हम सिर्फ आपको बता सकते हैं। इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट बहुत सिंपल है, सबसे पहले सेक्शन 1 से लेकर 30 पढ़ लीजिए, उसके बाद अगर आपको कुछ पढ़ना है 31 में पढ़ लीजिए कंटिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट्स, 66 से लेकर 75 पढ़ लीजिए। ये सेक्शंस हो गए। उसके बाद प्रिंसिपल और एजेंट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शंस और बेलमेंट से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट सेक्शंस, बस इतना ही। कॉन्ट्रैक्ट में आप जो लैंडमार्क केसेस हैं, Carlill versus Carbolic, Thynne versus Hoffmann, Hyde versus Wrench, मतलब there are n number of cases, उन वो, वो केसेस जो हैं किस पर्टिकुलर लॉ पॉइंट से डील करते हैं, आप उस लॉ पॉइंट को पकड़ के उन केसेस को जरूर याद करिएगा। इंपॉर्टेंट है, इंपॉर्टेंट है। देखिए अभी एट लेंथ प्रिपरेशन नहीं हो सकती। Contract is a subject which should be dealt in so much depth कि कॉन्ट्रैक्ट के थ्रू ही आपको TPA, sale of goods, partnership, LLP, ये सारे के सारे सब्जेक्ट्स एक साथ समझ आ जाए। But right now you can't do it, you can't do it. That is why I am telling you the most important areas जो आपने पढ़ने।
स्पेसिफिक रिलीफ एक्ट, अगर आप एसआरए की बात करें आप कुछ नहीं छोड़ सकते, ये मैं आपको बता दूं, आपको कंप्लीट एसआरए पढ़ना पड़ेगा। है भी छोटा सा, है भी छोटा सा, लेकिन यहां पर भी अगर आप देखेंगे specific performance of contracts and then injunctions, ये फेवरेट एरियाज दिखते हैं मुझे। मैंडेटरी परपेचुअल इंजंक्शंस क्योंकि एसआरए में डेल्ट हैं और टेम्पररी इंजंक्शंस आपको सीपीसी में मिलेंगे। कंप्लीट पढ़ना है, लेकिन स्पेसिफिक परफॉर्मेंस ऑफ कॉन्ट्रैक्ट्स ये सबसे इंपॉर्टेंट एरिया है, और इंजंक्शंस, ये दोनों काफी फेवरेट है। अगर आप ये दोनों कर लेंगे तो आपके छह में से करीब करीब तीन चार सवाल तैयार हैं। रिसिजन रेक्टिफिकेशन वो भी बहुत इंपॉर्टेंट है। रिसिजन के क्या ग्राउंड्स हैं, रेक्टिफिकेशन के क्या ग्राउंड्स हैं, ये भी दोनों आप जरूर कर लीजिएगा एसआरए में। लिमिटेशन एक्ट, अगेन आप कुछ नहीं छोड़ सकते, आपको स्पेसिफिकली सारे के सारे सेक्शंस तो पढ़ने ही हैं, साथ ही साथ आपको आर्टिकल्स पढ़ने हैं। मेरा सजेशन ये रहेगा कि आर्टिकल्स जो सबसे पहले टॉर्ट्स से रिलेटेड है, आप देखेंगे शेड्यूल में लिमिटेशन एक्ट की, तो जो पीरियड ऑफ लिमिटेशन दिया हुआ है शेड्यूल में, उसमें जो टॉर्ट से रिलेटेड है और प्रॉपर्टी स्पेसिफिकली मॉर्टगेज से रिलेटेड जो है, आप ये दोनों जरूर पढ़ लीजिएगा ध्यान से। बाकी सब तो पढ़ने ही है, पर आप ये भी पढ़ लीजिएगा। सेक्शंस जो लिमिटेशन एक्ट में है इंपॉर्टेंट है, आप छोड़ नहीं सकते। JD Jain is a good book for limitation act. If you want to refer that, you should refer to that book, JD Jain. वहां पे सेक्शन बाय सेक्शन आपको काफी सारी चीजें क्लैरिटी से समझ आ जाएंगी। डिटेल्ड स्टडी मत करिएगा, सेक्शन का मतलब क्या है बेसिक और एग्जाम्पल, इसमें जाइएगा। बहुत ज्यादा केस लॉज, बहुत ज्यादा जहां डिविएशंस होती हैं, अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स को डील करा हुआ होता है, वहां पे जाने की इस समय आपको जरूरत नहीं है। एमपी अकोमोडेशन रेंट कंट्रोल पूरा पढ़ना है, Madhya Pradesh land revenue code पूरा पढ़ना है। देखिए इन दोनों लॉज में जब आप देखेंगे जो ये लोकल एक्ट्स हैं इन पे फोकस रखा जाता है, पांच-पांच सवाल आते हैं। क्या पढ़ना है सर, पूरा पूरा पढ़ लें, लैंड रेवेन्यू कोड तो बहुत ही बड़ा है, क्या करें सर? देखिए आप जुडिशियल मैजिस्ट्रेट बनने जा रहे हैं, जिस सेक्शन से कोई पावर मिलती है, जिस सेक्शन में कोई पनिशमेंट है, जिस सेक्शन में कोई स्पेसिफिक, ध्यान से सुनिएगा, कोई स्पेसिफिक प्रोसीजर है, प्लस जो डेफिनेशंस है।
ये चारों एरियाज पे आपको किसी भी स्पेशल या लोकल एक्ट पे फोकस करना है। या तो पावर आपको दी जा रही है या पावर आपसे ली जा रही है, यानी कि पावर आपसे लेकर किसी और को दी जा रही है, पावर को प्रिक्लूड करा जा रहा है या आपके लिए पावर को सेव करा जा रहा है, कहीं कोई पनिशमेंट प्रोवाइडेड है, कहीं आपके लिए कोई स्पेसिफिक प्रोसीजर दिया हुआ है कि ये स्पेसिफिक प्रोसीजर आपको फॉलो करना है किन किन स्पेसिफिक सिचुएशंस में, और डेफिनेशंस का जो पार्ट होता है, ये चारों एरियाज पे आप इन दोनों लोकल एक्ट्स पे फोकस करो। अगर आप ऐसा करेंगे आपके लिए इजी हो जाएगा उन पांच पांच सवालों को हैंडल करना। Evidence act very important, again you can not leave anything. Specifically मैं आपको एविडेंस के लिए अगर बताऊं तो सेक्शन वन से लेकर करीब करीब अगर आप देखेंगे 55 तक, जहां रेलेवेंसी ऑफ फैक्ट्स भी डेल्ट है 5 टू 55 एंड 1 से 4 तक कुछ डेफिनेशंस और बेसिक प्रोविजंस हैं, वहां तो आप कुछ नहीं छोड़ सकते। स्पेसिफिकली एविडेंस एक्ट में आप इलस्ट्रेशंस पे ध्यान दीजिए, इलस्ट्रेशंस पे ध्यान दीजिए। उसके बाद एविडेंस एक्ट में अगर आप मुझसे पूछेंगे, छोड़ तो आप कुछ नहीं सकते, बट जहां से सवाल बन जाएंगे और पता नहीं चलेगा सवाल बन गए, वो है सेक्शन 79 टू 90 ए। जी बिल्कुल, जो प्रिजम्पशन रिलेटेड टू डॉक्यूमेंट्स है, may presume shall presume, may presume shall presume, एक या दो सवाल वहां से बनने की पूरी पूरी संभावना है। सेक्शन 91 की इलस्ट्रेशंस बहुत इंपॉर्टेंट है। Then of course section 56 to 65 A and 65 B, यहां तक जो इलेक्ट्रॉनिक एविडेंस से रिलेटेड है वहां तक पढ़ना बहुत जरूरी है। Burden of proof 101 to 114 A, estoppel 115, 16, 17, 118 से लेकर 134 तक who may testify of witnesses basically. पढ़ना तो एविडेंस में सारा ही पड़ेगा, लैंडमार्क केसेस भी। Evidence requires that much effort and deliberation. Evidence मैं हमेशा स्टूडेंट्स को कहता हूं कि एक मतलब एक ऐसी चीज है जिसके पीछे आपको भागना पड़ेगा बार बार। एविडेंस बहुत इंपॉर्टेंट है, करना भी सारा पड़ेगा। 1 से 167 तक करना आपको सारा ही पड़ेगा। अब आप कितनी डेप्थ में जाएंगे वो आपके ऊपर है, और डेप्थ का इस समय हमारे पास समय नहीं है।
एविडेंस के लिए इट्स डिफिकल्ट। आईपीसी 15 सवाल आएँगे। आईपीसी में मैं आपको बताऊँ, प्रॉपर्टी से related, of course human body से रिलेटेड, आपके एक्सेप्शंस जो है जनरल एक्सेप्शंस वो, और एक्सप्लेनेशंस यानी कि जो डेफिनेशंस दी हुई हैं, ये तो आपने करना ही है, डेफिनेटली करना है। अब आप देखेंगे कुछ एरियाज जैसे कि डिफेमेशन चर्चा में है, सवाल आ सकता है। 172 से लेकर 188 तक contempt of lawful authority of public servants, यहां से सवाल आ सकता है। 34 149 वाला जो एरिया है ऑफ कोर्स आ सकता है, अबेटमेंट से सवाल आ सकते हैं। हम्म, these are the most important areas जहां से सवाल आएँगे, मोस्ट इंपॉर्टेंट एरियाज जहां से सवाल आएँगे। Code of criminal procedure, code of criminal procedure में अगर आप देखेंगे, again it is very vast. अब 484 सेक्शन एक साथ तो याद करना बहुत मुश्किल है, बट क्या-क्या आपको ध्यान रखना है। सेक्शन 2 जो डेफिनेशंस का पार्ट है, डेफिनेटली आपने करना है। मेरे हिसाब से आप सेक्शन 2 से 6 पहले कीजिए, 5 तक है चैप्टर, बट आप 6 तक क्लासेस ऑफ क्रिमिनल कोर्ट्स भी कर लीजिए। उसके बाद 28 से 31 तक, in fact I would suggest 26 से 31 तक करिए, 26 से 31 तक करिए। By what courts offences are triable 26 में शुरू होगा, 31 तक आप कर लीजिए। कॉम्पिटेंसी ऑफ कोर्ट्स काफी हद तक यहां पे कवर हो जाएगी हमारी। 26 से 31 के बाद आप शिफ्ट करिए 154 से 176 तक, इन्वेस्टिगेशन का जो पार्ट है बहुत इंपॉर्टेंट। इसके बाद आप आ जाओ अरेस्ट, चैप्टर 5 जो है section 41 to 60 A, then I would suggest 61 जहां से समन शुरू होंगे। उसके बाद फिर जब आप जाएँगे वारंट, सेक्शन 70 से वारंट शुरू होगा होएगा। फिर उसके बाद 82, 83, 84, 85, 86 जहां अटैचमेंट की बात है वहां तक प्रोक्लेमेशन एंड अटैचमेंट सवाल आते हैं यहां से। बेल चैप्टर 33, आइडिया रखिएगा, ज्यादा डिटेल में जाने की जरूरत नहीं है, लेकिन जो रिसेंट केसेस बेल से ही रिलेटेड है आपको उस डाइजेस्ट को तो पढ़ना पड़ेगा ही। ये वो एरियाज हैं जहां से सबसे ज्यादा सवाल बनेंगे। स्पेशल प्रोसीडिंग्स जो आप देखेंगे 195, 6, 7 इस तरीके की जो सेक्शंस हैं वहां से भी सवाल आ सकते हैं। 300 टू 327 General provisions as to inquiries and trials, definitely वहां से भी सवाल आएंगे। मतलब मैं आपको अब इस समय ये तो नहीं कह सकता कि पंद्रह के पंद्रह सवाल कहां से आएंगे, बट पंद्रह सवालों में से अगर आप ये एरिया बहुत अच्छे से करके जाएंगे तो बारह तेरह सवाल तो आपके कहीं नहीं गए। दो तीन सवाल इधर उधर से डेफिनेटली आ सकते हैं। You can't, you can't actually predict that very well, but ठीक है, अगर आप इतना कर लेंगे तो आप सेफ स्पेस में पहुंच जाएंगे as far as CrPC is concerned. Otherwise paper is unpredictable. Negotiable Instruments Act, basic concepts जो स्टार्टिंग में है वो कर लीजिएगा, फिर जो आपकी 138 की प्रोसीडिंग से रिलेटेड प्रोविजंस है वहां पे चले जाइएगा। ऑफेंसेस एंड पनिशमेंट, यहां पे भी कुछ landmark cases plus recent cases अगर आप कर लें बहुत अच्छा रहेगा। कहां से मिलेंगे सर? अब आप देखिए केसेस तो ये आपको जो मिलेंगे आ, किसी अच्छी वेबसाइट की अगर सब्सक्रिप्शन है आपके पास तो आप वो ले सकते हैं, वरना you will have to find cases from other sources. Information Technology Act, same local laws वाला फॉर्मूला यहां पे लगाएंगे, जहां पे आपको कोई पावर मिल रही है, कोई प्रोसीजर है, कोई पनिशमेंट है और डेफिनेशंस। सारी नहीं, डेफिनेशंस वो देखिएगा जो बहुत इंपॉर्टेंट है, और फिर आप थोड़ा सा कवर कर सकते हैं आईटी एक्ट को। आईटी एक्ट ने बहुत सारे लॉज में अमेंडमेंट भी करी हुई है। स्पेसिफिकली अगर आप एविडेंस में देखेंगे तो बहुत अमेंडमेंट है। चार सवाल हैं, ज्यादा परेशान नहीं होना। चार सवाल हैं, ज्यादा परेशान नहीं होना, पर हां ध्यान देना जरूरी है क्योंकि इजी क्वेश्चंस आएंगे। JJ Act, child in conflict with law और प्रोसीजर। बेसिकली यहां पे अगर आप देखेंगे तो सबसे इंपॉर्टेंट जो पार्ट है वो प्रोसीजर का है। प्रोसीजर जो जेजे एक्ट में दिया हुआ है उसको फॉलो करना। पॉक्सो, पॉक्सो तो आपको पूरा ही पढ़ना पड़ेगा, because in POCSO you can't really say question कहां से आएगा, because लॉ बहुत सेंसिटिव है, लॉ बहुत इंपॉर्टेंट है, प्लस सारे ही प्रोविजंस, सारे ही प्रोविजंस बहुत important, you can't leave it. I am telling you, आप बेनिफिट करेंगे। आप समझ रहे होंगे सर आप तो कह रहे हो पूरा पढ़ लो, एविडेंस भी कह रहे हो पूरा पढ़ लो, एसआरए भी कह रहे हो पूरा पढ़ लो, ये आपने तो पूरा पढ़ने के लिए कह दिया, हम कैसे पढ़ें? जी जज आपको बनना है, करना तो आपने है और करना पड़ेगा। कैसे नहीं करेंगे, करना है, बिल्कुल करना है। जो लोग एलिजिबल हैं इस एग्जाम को देने के लिए, the competition has been reduced, it's your chance, do it complete. आपको पॉक्सो पढ़ना पड़ेगा। जनरल नॉलेज की जहां तक बात आती है, दो पार्ट्स में डिवाइड करेंगे। एक तो लूसेंट आप पढ़ लीजिए मिसलेनियस पार्ट स्पेसिफिकली, दूसरा एमपी की जो जीके है Rivers, monuments, MP के important figures, topography, hills, forests, reserved areas, wildlife जैसे चीता रिलीज करे गए थे, all these things. Computer knowledge again I would suggest Lucent. English knowledge आप पढ़ सकते हैं, एपी भारद्वाज की किताब आती है, आप उसको फॉलो कर लीजिएगा, काफी हद तक आपकी इंग्लिश ठीक हो जाएगी। और ये जो तीन एरियाज है मैं आपको बता दूं, लॉ, हमने पेपर का पैटर्न देखा है कि लॉ आपको काफी इजी और डायरेक्ट मिल जाएगा, पर ये जो जीके, इंग्लिश और कंप्यूटर वाला पार्ट है, यही गेम चेंजर है, यही गेम चेंजर है। ये जो तीनों आपको दिख रहे हैं इस पे बहुत बड़ा स्टार लगा लीजिए, क्योंकि अगर ये 30 सवाल 120 तक आप बहुत आराम से पहुंचेंगे, जो एस्पिरेंट ठीक से तैयारी करके जा रहे हैं, एटलीस्ट उन एरियाज की जो मैं बता रहा हूं, अगर आप उसकी भी तैयारी करके जा रहे हैं, 105 110 तक पहुंचने में आपको डिफिकल्टी नहीं होगी, नहीं होगी, आप पहुंच जाएंगे जितना हमारा अंदाजा है। लेकिन जो वो 30 सवाल आपको यहां पे मिलेंगे वो गेम चेंजर है, वो या तो राइट है या रॉन्ग है, और उसी से आपका प्रीलिमिनरी क्लियर होगा या नहीं ये डिसाइड होगा। प्रीलिम्स के लिए आप इन एरियाज पे फोकस कीजिए जो मैंने आपको बताया है। टाइम अलाउज आप और भी फोकस कर सकते हैं। अब आती है बात टाइम की कि सर कितना समय हमें देना है पर्टिकुलर लॉज पे। अब आप देखिए वेटेज के हिसाब से आप समय को बहुत इजीली डिवाइड कर सकते हैं। 5 क्वेश्चन आपके कॉन्स्टिट्यूशन में आ रहे हैं, मैंने आपको एरिया बता दिया। आप ज्यादा से ज्यादा कॉन्स्टिट्यूशन में अगर समय लगाएंगे तो आप सिर्फ 2 दिन के आसपास लगा सकते हैं, 2 days. CPC you can give 3 days. Sir आप 5 क्वेश्चन 20 क्वेश्चन में एक दिन का ही फर्क रख रहे हैं, एरिया बड़ा है कॉन्स्टिट्यूशन का, that is the reason. TPA, अगर आप टीपीए की बात करें, हार्डली आप एक दिन देंगे टीपीए को। कॉन्ट्रैक्ट की अगर आप बात करें, again 1 day, SRA 1 day, limitation 1 day. इन दोनों लोकल लॉज को आप एक एक दिन देंगे। एविडेंस एक्ट को आप 3 दिन देंगे। इंडियन पीनल कोड को आप 3 डेज देंगे। कोड ऑफ क्रिमिनल प्रोसीजर को 3 days, negotiable 1 day, information JJ and POCSO 1 1 day each. General knowledge, computer knowledge, English knowledge, you give 2 2 days each.
This is your 30 days strategy. This is your 30 days strategy. 30 दिन के अंदर आपका सिलेबस कंप्लीट कैसे करेंगे उस पर भी आएंगे अभी। 30 दिन के अंदर, लेकिन अगर आप इतने दिन देंगे तो 30 दिन के अंदर आपका प्रीलिम्स का सिलेबस क्लियर हो जाएगा। सर आपने भी वही बात कर दी जो सब कर रहे हैं, इतना लंबा समय बता दिया, इतना लंबा सिलेबस है, 30 दिन में आपने करने के लिए हमें कह दिया, कैसे करेंगे? आप कह रहे हो एसआरए एक दिन में कंप्लीट कर लो, नहीं होगा सर हमसे, होगा कैसे वो भी मैं आपको बताऊंगा। और मान लीजिए 30 दिन में नहीं कवर होता, अगर मान लीजिए 30 दिन में नहीं कवर होता, आप एक एक दिन और बढ़ा दीजिए हर सब्जेक्ट में। सब्जेक्ट्स कितने हैं हमारे पास? 18 लगभग लगभग अगर आप एक एक दिन और बढ़ाएंगे 45 से 50 डेज में आपका पूरा सिलेबस खत्म हो जाएगा, एक एक दिन अगर आप और बढ़ा देंगे। लेकिन अगर आप टारगेट ये करके चलेंगे, अगर आप टारगेट इतने दिनों का करके चलेंगे, आसानी बहुत होगी आपके लिए, आपके लिए बहुत आसानी होगी क्लियर करने में prelims with a good amount of marks, scope and knowledge. Cut off से ऊपर जाने का जो स्कोप है इतने दिन में आपको मिल जाएगा अगर आप फोकस्ड प्रिपरेशन करेंगे। कैसे, उस पर भी मैं आऊंगा। मैंने आपको बता दिया एरियाज क्या-क्या हैं, किस किस तरीके से करने हैं, कुछ सोर्सेज भी मैंने बता दी। आप अगर कोई और सोर्स यूज करना चाहते हैं, you are most welcome, use any source that you want. I have told you sources which according to my experience have been the most fruitful. आगे अगर हम बढ़े, then you will have mains examination. Dates हमारे पास हैं, 30 तारीख को दो होंगे, constitution, civil law and procedure. यहां पे आपको सेकंड पेपर मिलेगा इस दिन राइटिंग एंड समराइजेशन का। Third paper local law, criminal law, procedure. Fourth paper आपको जजमेंट राइटिंग का मिलेगा। Judgment writing, charge framing, very important. सबसे पहले जो आपका फर्स्ट है constitution, TPA, SRA, CPC, contract, limitation. Mains की प्रिपरेशन पे ऑफ कोर्स हम बाद में आएंगे, but just to tell you the syllabus. Second question paper, writing on social issue, legal issue, legal summarization, basically précis writing, translation Hindi to English, translation English to Hindi. Third question paper, IPC, CrPC, evidence, NIA, Madhya Pradesh के दो local acts. Fourth question paper, framing of issues, framing of charge, judgment writing civil, judgment writing criminal. ये आपका पूरा पूरा सिलेबस है। सर अब करना क्या है इस पे आइए। आपने हमें ब्रीफ एरिया बता दिया, क्या क्या हम पढ़ें, कैसे कैसे पढ़ें, वो ठीक है। अब इसको इंप्लीमेंट कैसे करें? देखिए सबसे पहले तो मैं स्टूडेंट्स को देखता हूं कि जब वो बेयर एक्ट पढ़नी शुरू करते हैं बहुत घबरा जाते हैं।
बहुत आसान है बेयर एक्ट को समझना। मान लीजिए मैं आपके, चलिए आपकी समझ के लिए एक एग्जांपल देता हूं आप। सेक्शन 190 है सबसेक्शन 1 सीआरपीसी का, सेक्शन 190 सबसेक्शन 1 सीआरपीसी का। अब इसमें तीन क्लॉजेस दिए हुए हैं, ए बी सी। अब इन तीन क्लॉजेस में हमें बताया हुआ है कि कॉग्निजेंस किस किस चीज पे ली जाएगी। कभी कभार ये सवाल आ जाता है क्लॉज से भी हमारे पास। सी पी आई बहुत फेमस पॉलिटिकल पार्टी है, कम्युनिस्ट पार्टी ऑफ इंडिया। आपने नेमोनिक बना लिया सीपीआई, यहां आ गई आपकी कंप्लेंट, यहां आ गई आपकी पुलिस रिपोर्ट, यहां आ गई आपकी other information. So simple, it is so simple, it is so simple to memorise these. You just have to have the habit. आपके पास वो एक आदत होनी चाहिए कि आप बेयर एक्ट को डरे बिना, बेयर एक्ट से घबराए बिना आप बेयर एक्ट को पढ़ रहे हैं। सर आईपीसी में इतनी सारी पनिशमेंट्स है, कैसे याद करें? चलिए मैं आपको आईपीसी की पनिशमेंट्स का एक एग्जांपल देता हूं। आईपीसी की पनिशमेंट्स का क्या एग्जांपल है? अगर आप देखेंगे आईपीसी में सेक्शन नंबर 392, सेक्शन नंबर 392 में हमें रॉबरी की पनिशमेंट दी हुई है। क्या है सर रॉबरी की पनिशमेंट? मैं आपको बताता हूं। 3 प्लस 9 प्लस 2 14। देख लीजिएगा मैक्सिमम पनिशमेंट 14 साल की है जब आप हाईवे पे रात को रॉबरी करते हैं। सनसेट के बाद सनराइज से पहले मैक्सिमम पनिशमेंट 14 इयर्स की है, मिनिमम 10 इयर्स की है। जब आप याद करेंगे तो आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। फिर जब आपको 14 ऐसे समझ आएगा तो 10 टू 14 समझना भी बहुत आसान है, 10 टू 14 समझना भी बहुत आसान हो जाएगा, डेफिनेटली बहुत इजी हो जाएगा। और ऐसी एक नहीं, ऐसे बहुत तरीके हैं जिससे आप समझ सकते हैं कि बेयर एक्ट को याद करना बहुत आसान है, बहुत आसान है। सीआरपीसी में अगर आप डेफिनेशन क्लॉज को देखेंगे, डेफिनेशन क्लॉज को अगर आप देखेंगे उसमें भी बहुत सारी ऐसी चीजें हैं, जैसे टू एन में ऑफेंस है, अगर टू एन में ऑफेंस है तो आप साउंड देखिए एन और एन बहुत मैच करती है। टू क्यू में अगर आप देखेंगे वहां आपको प्लीडर मिलेगा। प्लीडर क्यों मिला वहां पे सर, इसको कैसे याद करें? क्यू अगर आप हिंदी का क्यों देखेंगे, सबसे ज्यादा सवाल कौन पूछते? प्लीडर पूछते हैं ना, क्यों हुआ, कैसे हुआ, कब हुआ, प्लीडर। टू क्यू में प्लीडर मिलेगा, टू you में पब्लिक प्रोसिक्यूटर मिलेगा, टू you में पब्लिक प्रोसिक्यूटर मिलेगा आपको सीआरपीसी में, prosecutor, you, you prosecutor. Practice से ये आपको याद होता है। टू पी में आपको प्लेस मिलेगा, P for place, so simple, P for place, so simple. N में, एन, ओ में आपको officer in charge of the police station मिलेगा, ओ से officer, O two O, officer in charge of the police station आपको टू ओ में मिल जाएगा। ऐसे बहुत सारी तरीके हैं जिससे आपको इजीली याद हो जाएगा। टू टी में अगर आप देखेंगे, प्रिस्क्राइब्ड, इंग्लिश का एक फ्रेज है जो बार बार यूज करा जाता है, you prescribe it to the T, यानी कि अच्छे से समझाओ, पूरी तरीके से डिटेल में विस्तृत विवरण करके हमें बताओ। Prescribed to, to the T, prescribed T, to T is prescribed, will have to do it. Two G में इंक्वायरी है, टू जी में आपको इंक्वायरी मिलेगी। सर इसको कैसे याद करें? क्यू को भाई और जी को देखो, जी और क्यू सिमिलर नहीं लग रहे एक दूसरे से, एक जैसे नहीं लग रहे। ये तो तरीका हो गया बेयर एक्ट को याद करने का। ऐसे now it will take me hours and days to tell you how many such tricks we have up our sleeves, ऐसी कितने तरीके हैं हमारे पास, but I am just giving an example. Even you can develop it while reading the bare acts, even you can develop it while reading the bare acts. अब strategy पे आते हैं, कैसे करना है। सबसे पहले तो thorough reading of the bare act, जो आप इंपॉर्टेंट प्रोविजंस हैं उनको सबसे पहले पढ़ेंगे, प्लस जो बहुत पेरिफेरल एरियाज हैं यानी कि जो बहुत लेस इंपॉर्टेंट है उनको बाद में पढ़ेंगे। आप अपना टू थर्ड टाइम यहां देंगे, वन थर्ड टाइम यहां देंगे। कहने का मतलब मैक्सिमम टाइम आप फोकस करेंगे इंपॉर्टेंट एरियाज पे। यदि आपके कोई नोट्स ऑलरेडी बने हुए हैं, आपके पास नोट्स हैं, तो उन नोट्स का रिवीजन बार-बार करिए। याद करने से ज्यादा आप फोकस करिए कि आप उस चीज को बार-बार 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 पढ़ रहे हो। जैसे आप एक गाना होता है ना, कभी गाना सुनते हो तो बार-बार बार-बार अगर आप गाना सुनते हो या बार-बार गाने को दोहराते हो, वो याद हो जाता है, आपको याद करने की जरूरत नहीं पड़ती। नोट्स भी अगर आप बार-बार बार-बार पढ़ेंगे Mindful reading of course, thoughtless reading नहीं कि आप सोच कहीं और रहे हैं, पढ़ कहीं और रहे हैं, नहीं। लेकिन अगर आप अपने दिमाग को कॉन्सेंट्रेट करके बार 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 वहां पे पढ़ेंगे तो आपको वो चीजें ऑटोमेटिकली जो आपके नोट्स में है वो याद होनी शुरू हो जाएंगी। बेयर एक्ट को कैसे पढ़ना है, I have already told you earlier also, today also I have told you there are some various kinds of tricks and techniques जिनसे आप बेयर एक्ट को याद कर सकते हैं। लेकिन आप बेयर एक्ट में भी सबसे पहले देखिएगा कि ये प्रोविजन यहां पे क्यों दिया हुआ है, what is the reason behind this provision being here, क्या रीजन है कि ये प्रोविजन यहां पर, व्हाट इज द रीजन। ठीक है, बेयर एक्ट को पढ़ना है। अब मेरे पास एक, आपके लिए एक बहुत अलग strategy है। जो क्वेश्चन बैंक्स की किताब आती है, जो क्वेश्चन बैंक्स आते हैं आपके पास, आप उनको प्रैक्टिस कीजिए। सर ये अलग थोड़ी है, ये तो हर कोई बताता है करने के लिए। नहीं, मैं आपको उसमें एक तरीका बताता हूं। एक तरीका ये होता है कि जब आप क्वेश्चन बैंक्स को प्रैक्टिस करते हैं तो दो तरीके के सवाल आपको देखने को मिलते हैं। एक जो आप सॉल्व कर सकते हैं, यू कैन इजीली सॉल्व, आपका कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाता है उससे। I am telling you this will work a lot, help you a lot. Confidence boost हो जाता है, कॉन्फिडेंस बूस्ट हो जाता है, आपको लगेगा मुझे सब्जेक्ट आता है। और दूसरी कैटेगरी होती है वेयर यू कैनॉट सॉल्व, जो आपसे सॉल्व नहीं हो रहे, आपको वो सवाल का जवाब नहीं आता। वहां क्या करेंगे, वहां पे आप आंसर जब आप देखेंगे, वो आंसर नेसेसरीली कोई प्रोविजन से डील करता होगा, तुरंत आप उस प्रोविजन को बेयर एक्ट से पढ़ेंगे and you will automatically start learning. For example, आपने लिमिटेशन की क्वेश्चन सॉल्व करने शुरू करे, सेक्शन 16 का सवाल आ गया आपके सामने, effect of death on accrual of right to sue. जब आप पढ़ेंगे आप समझ जाएंगे सेक्शन 16 क्या है, लेकिन आपको सेक्शन 16 मान लीजिए नहीं पता, क्या करें सर, अब सवाल आ गया सामने, अच्छा सवाल देखा सेक्शन 16 का आ गया, चलिए सेक्शन 16 पढ़ने चलते हैं। सेक्शन 16 आपने पढ़ा बेयर एक्ट से, कोई किताब है तो अगर आपने हल्का सा उससे एक दो पैराग्राफ रीड करे कि भाई सेक्शन 16 किस बारे में बात करता है, बेसिक आइडिया ले लिया, सेक्शन 16 को आपने कीवर्ड्स देख लिए क्या है, वापस आप जब सवाल पे जाएंगे आप आसानी से सॉल्व कर पाएंगे। और यही प्रैक्टिस अगर आप रिपीटेडली करेंगे, यानी कि अगर आप एक क्वेश्चन बैंक को एटलीस्ट 3 बारी लगाएंगे, आप प्रीलिम्स नहीं, किसी भी हालत में नहीं रुकेंगे आप प्रीलिम्स में। ऐसा नहीं होगा कि आप प्रीलिम्स में फेल कर जाएं, कट ऑफ से नीचे आए, नहीं होगा। I am telling you this, this is a tried and tested technique, whether you like it, whether you don't like it. आप कॉन्ट्रैक्ट के सवाल शुरू करने गए, वहां पे आपको दिखा मैच द फॉलोइंग का क्वेश्चन बैंक में मैच द फॉलोइंग का सवाल है, प्रोविजन यहां है, केसेस यहां है, या कॉन्सेप्ट यहां है, केसेस यहां है। अरे कैसे याद करें?
वहीं से उसी समय उन उसकी आंसर की को मैच करके वेरीफाई करके कि सही है, आप केसेस और कॉन्सेप्ट को मैच कर लीजिए और याद कर लीजिए इस केस में ये कॉन्सेप्ट डेल्ट था। थॉरो रीडिंग बाद में करेंगे, कोई बात नहीं, अभी कम से कम प्रीलिम्स तक तो पहुँचे और आगे पार करें। प्रीलिम्स क्लियर नहीं करेंगे तो मेंस की प्रिपरेशन करके आप करेंगे क्या? क्योंकि ये समय नहीं है कि आप मेंस की प्रिपरेशन करें। आइडियली नोटिफिकेशन से पहले जो आप प्रिपरेशन करते हैं वो मेंस की ही होनी चाहिए, प्रीलिम्स के साथ साथ हो जाती है, लेकिन नोटिफिकेशन प्री का आने के बाद आपको प्रीलिम्स की ही प्रिपरेशन करनी है। अब आप मेंस की प्रिपरेशन पे फोकस नहीं कर सकते, समय भी बहुत कम है। क्वेश्चन बैंक्स को बार बार प्रैक्टिस कीजिए। होगा क्या उससे, एक तो आपका कॉन्फिडेंस बढ़ेगा उन सवालों में जो जिनके जवाब आपको सही आते हैं। और यदि आपको किसी सवाल का जवाब नहीं भी आता, कम से कम आप सीख जाएँगे उन प्रोविजंस के बारे में। अब बाय चांस वो सवाल अगर प्रीलिम्स के पेपर में आ गया, सॉल्व कर लेंगे आप आसानी से। अभी तो आपको यही करना पड़ेगा और आपके पास कोई तरीका नहीं। This is not an ideal way, but right now it is the best strategy. You can't afford to lose any more time. और मैं आपको बताऊँ, किसी भी और चीज पे फोकस मत करिए, दस जगह मत भागिएगा एडवाइस लेने के लिए। I am telling you, do not do that. जहाँ भी, जिस भी एडवाइस को, जिस किसी की भी एडवाइस को फॉलो करना चाहते हैं आप करिए और बस करिए, that's all. Don't run hither thither for getting advices. Question banks को बार बार करिए, साथ साथ बेयर एक्ट को पढ़िए। इंपॉर्टेंट एरियाज पे डेफिनेटली फोकस करिएगा। एग्जामिनेशन का पैटर्न इस तरीके का है। And let me tell you, अगर आप टाइम डिवीजन की बात करें, लॉ है, लॉ में आपके पास दो कैटेगरीज हैं। You have category number one, then you have category number two. मैं आपको एग्जांपल दे दूं, कैटेगरी वन में जैसे आएगा आपके पास CPC, CrPC, IPC, evidence, contract. Category two में आपके पास आएँगे एसआरए, लिमिटेशन एक्सेट्रा, एनआईए, इस तरीके के सब्जेक्ट्स आपके पास आएँगे कैटेगरी टू में। आपको समझ आ गया होगा कि मैं वेटेज से डिवाइड कर रहा हूं। कैटेगरी वन को और कैटेगरी टू को आप टाइम कितना देंगे? कैटेगरी वन पे आप रोज एटलीस्ट सिक्स आवर्स का टाइम देंगे। और मैं बता दूँ, आप छह घंटे सोच के चलेंगे, तब कहीं जाके आप सात घंटे देंगे और उसमें चार घंटे की पढ़ाई करेंगे, बिकॉज डिस्ट्रैक्शन हमारे पास बहुत हैं, माइंड हमारा बहुत डिविएट होता है। छह घंटे सोच के चलेंगे तो आप सात साढ़े सात घंटे लगाएंगे और तब जाके चार घंटे की आपकी उसमें एक्चुअल आउटपुट निकलेगा पढ़ाई का। क्योंकि मुझसे सवाल ही बहुत बारी पूछा जाता है कितने घंटे पढ़ना चाहिए सर, मैं कहता हूं जितने घंटे में तुम्हारी प्रिपरेशन सही तरीके से हो जाए, चौबीस में से चौबीस घंटे पढ़ के हो या सिर्फ दो घंटे पढ़ के हो, डिपेंड्स ऑन यू। आप आउटपुट दीजिए, दो घंटे पढ़ के भी आपकी प्रिपरेशन हो सकती है। And I know personally know such students इनकी प्रिपरेशन ऐसी हुई है, I know them. Category two, आप एटलीस्ट इस कैटेगरी को रोज दो घंटे देंगे। शेड्यूल इस तरीके से सेट करेंगे कि लेट अस से आपने सोचा कि मैं अब सीपीसी पढ़ूंगा और आप साथ में पढ़ लीजिए लिमिटेशन। मैं आपको पैटर्न नहीं देने वाला कि जी आप इस दिन इसको पढ़ो उस दिन इसको पढ़ो, नहीं, इट डिपेंड्स ऑन यू. हो सकता है कोई स्टूडेंट सीआरपीसी ऑलरेडी बहुत अच्छे से करके ऑलरेडी तैयार कर चुका हो, लेकिन आईपीसी में कहीं ना कहीं वीक है, या वो स्टूडेंट का सीपीसी वीक है, लिमिटेशन तैयार है, एसआरए तैयार है, कॉन्ट्रैक्ट तैयार है। तो मैं आपको एक पैटर्न देके कंफ्यूज नहीं करूंगा कि आप इस दिन पे ये पढ़िए, इस दिन पे ये पढ़िए, इस दिन पे ये पढ़िए। It depends on your level of preparation. उस तरीके से आप सब्जेक्ट्स को बाइफर्केट कर लीजिए कि मैं सीपीसी लिमिटेशन पढ़ूंगा। फिर मान लीजिए आपने अगर एक आईपीसी ले लिया, साथ में आप ले लीजिए नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स, आप ले लीजिए पॉक्सो, जेजे, ये साथ में आसानी से हो जाएंगे, बिकॉज आईपीसी थोड़ा सा इजियर लगता है स्टूडेंट्स को। हालांकि उसमें मार्जिन ऑफ एरर सबसे ज्यादा है आईपीसी में, ये मैं आपको बता दूं, एरर के चांसेस आईपीसी के सवालों में सबसे ज्यादा होते हैं, क्योंकि अगर आपने फैक्ट्स का अप्रेजल गलत करा, सवाल वहीं गलत हो जाता है। But still it is a little easier. आपने ऐसे कर लिया, इस तरीके से आप ग्रुपिंग कर लीजिए सब्जेक्ट्स की और साथ साथ आप पढ़ना शुरू कर दीजिए। टाइम नहीं है, सोचने का भी समय नहीं है हमारे पास कि हम ज्यादा सोचें कि हमें क्या पढ़ना है और किस दिन पढ़ना है। लॉ के अलावा आपके पास आता है जीके, इंग्लिश, कंप्यूटर। मैं इन दोनों को अलग रखूंगा, जीके इंग्लिश को और कंप्यूटर को अलग। जीके इंग्लिश को आप रोज एक घंटा एक घंटा एवरी डे दीजिए। मैं बता रहा हूं, अगर आपको जीके याद करने में डिफिकल्टी होती है तो कंटिन्यूअसली पढ़ते रहिए, बार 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 पढ़िए और रोज एक एक घंटा दीजिए, बिकॉज वो जो थर्टी क्वेश्चंस हैं, दस जीके के, दस इंग्लिश के और दस कंप्यूटर के, वो ही आपको क्लियर करवाएंगे। कंप्यूटर आप किसी भी एक सैटरडे संडे को बैठ जाइए और खत्म कर दीजिए। दो दिन में डेफिनेटली कंप्यूटर आपका खत्म हो जाएगा, उसमें आपको ज्यादा समय देने की जरूरत नहीं है।
ये हो गया तरीका जब आप सब्जेक्ट्स की ग्रुपिंग करेंगे। और आइडियली कितना समय आप एक सब्जेक्ट को देंगे, अगर आप एक एक करके पढ़ रहे हैं, वो मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूं। अगर आप एक एक करके पढ़ रहे हैं तो आइडियली आप कितना समय देंगे वो मैं ऑलरेडी बता चुका हूं। जीके, इंग्लिश हर रोज एक एक घंटा, computer one Saturday Sunday you sit with other law subjects that you are doing, give probably let us say 2 hours on Saturday, 2 hours on Sunday, your computer will be done. Sir बस इतना ही नहीं। Now the most important part, previous year question papers. Pattern change हुआ है, मैं मानता हूं हुआ है, लेकिन जो आप क्वेश्चन बैंक सॉल्व करेंगे उसके साथ साथ ये जो प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन पेपर है, बुक्स आती हैं जहां पे आपको एमपी के सारे प्रीवियस ईयर के क्वेश्चंस मिलेंगे, ऑनलाइन भी बहुत जगह मिल जाएंगे आपको। उन सारे क्वेश्चंस को अच्छे से सॉल्व करिएगा और कोशिश करिएगा कि उन सब के सवाल आपको आते हों। स्पेसिफिकली अगर आप देखेंगे आपको सवालों में लास्ट अगर आप 10 इयर्स का पेपर सॉल्व कर रहे हैं तो आपको सवालों में बहुत रेपिटेशंस मिलेंगी। प्लस जो जीके के सवाल हैं वो तो डेफिनेटली आप याद कर लीजिएगा, साथ ही साथ कंप्यूटर के सवाल। इंग्लिश में हाँ चेंजेस लाना आसान है, बट जीके स्टैटिक है, कितनी बदली जाएगी। एमपी का अगर कोई बार बार क्वेश्चन आ रहा है एमपी की लोकल जीके का, उसको कितना बदल लिया जाएगा, जनरली नहीं बदला जाता। और आपको सवाल काफी सारे यहां पे मिल जाएंगे जीके कंप्यूटर के साथ, आपको आइडिया भी लग जाएगा कि किस तरीके के सवाल आ रहे हैं। प्रिपरेशन मेंटल बहुत जरूरी। साथ ही साथ एक और चीज, रोज रात को जब आप ये पढ़ लेंगे तो every day at night at least half an hour you give for mental revision. यानी कि आप रात को सोने से आधा घंटा पहले करीब करीब हर एक चीज को जो आपने दिन में पढ़ा है उसको मेंटली रिवाइज करने की कोशिश कीजिए, अपने दिमाग में रिवाइंड करने की कोशिश कीजिए एक मूवी की तरह। जब आप ये करेंगे, अगर कोई गलती आपको लग रही है, कुछ नहीं याद आ रहा, तुरंत आपने बेर एक्ट खोल के देखा, आपको उसी समय, उसी समय वो चीज दिमाग में सेट हो जाएगी। आप में से कुछ लोग होंगे जो वर्किंग हैं, अपना टाइम आपको मैनेज करना पड़ेगा depending upon your working hours. Use your holidays to the best possible way.
साथ ही साथ which I always tell my students, seven hours of sleep at night plus आधे आधे घंटे की आप दो डे टाइम में नैप्स लीजिए, जरूर लीजिए, जरूर लीजिए। अगर आप ऐसा करते कुछ कुछ लोग होंगे सोचेंगे नहीं हम चार घंटे पढ़ेंगे सब हो जाएगा। Your mind is going to go off to sleep very fast. आपको नहीं पता चलेगा, आपको लगेगा मैंने सवाल भी बना लिया, आंसर भी लिख लिया, सब कर लिया। रिटेन करना बहुत जरूरी है, वो रिटेन नहीं होगा because your mind will again and again snooze, गड़बड़ हो जाएगी वहां पे। आधा आधा घंटा दिन में आप दो बारी जरूर सोइए, क्योंकि वो आधे घंटे से ना आप ऐसे रिचार्ज होंगे कि आगे जाके आपको पढ़ने में बहुत आसानी होगी। और रात को सात घंटा सोइए जरूर। अगर कोई ऐसे स्टूडेंट्स हैं जो रात को पढ़ते हैं, कुछ समय पढ़ लीजिए। एग्जामिनेशन से दस दिन पहले आपको अपनी बायोलॉजिकल क्लॉक को वापस चेंज करना होगा। आप दिन में ही पढ़ेंगे और रात को सोएंगे, क्योंकि एग्जामिनेशन दिन में होगा। ठीक है, I hope this has solved a lot of your queries. मैंने आपको यहाँ पे थर्टी डे strategy बताई थी। This is not a very common thirty day strategy जो आपको रिपीटेडली uh, देखने को मिलेगी। थर्टी से फोर्टी फाइव आप एक्सटेंड कर सकते हैं। अगर एक एक दिन आप बढ़ाएं, हैं आपके पास साठ दिन, लास्ट के पंद्रह दिन आप फुल सब्जेक्ट रिविजन्स कर सकते हैं। And you are all judicial aspirants, I don't need to tell you that how serious you have to be for your preparation. हम सिर्फ आपको एक छोटी सी गाइडलाइन दे सकते हैं। कोई आपका हाथ पकड़ के अगर आपको आगे चलाने की कोशिश कर रहा है प्रिपरेशन में, कहीं ना कहीं कहीं ना कहीं आप पीछे रह जाएंगे। You will have to do it yourself, I am telling you. मैंने आपको बताया इस तरीके से आपको पैटर्न फॉलो करना है। इतने इतने दिन अगर आप एक एक सब्जेक्ट दे रहे हैं तो एक एक दिन इस तरीके से आप डिवाइड करेंगे। एरियाज मैंने आपको बता दिए किन किन एरियाज पे आपको फोकस करना है। Focus on those areas. It is very important for you to understand कि इन एरियाज में से ही आपको मैक्सिमम क्वेश्चंस मिल भी जाएंगे। Rest, God bless all of you, all the best for your examination. Don't worry about anything else, just do it, just crack it and don't get distracted at all. Follow this and I hope I will see you very soon. Thank you so much.